जी।
जी आपकी माँ है?
माँ,
लल्ला।
माँ।
हाँ।
माँ जी, माँ जी, कहाँ चली गई थी आप? कहाँ कहाँ ढूंढा हमने आपको, कहाँ थी आप? आप ठीक तो है ना?
जी, इन्हें भूलने की आदत है, अक्सर बिना बताए चली जाती हैं।
हाँ।
और हम इन्हें ढूंढते रहते हैं।
हाँ हाँ।
आज भी पता नहीं ये कहाँ चली गई, कब निकल गई, पता ही नहीं चला।
जी।
धन्यवाद।
धन्यवाद, आते रहिए।
जी ध्यान रखिएगा।
चलिए माँ।
मैडम आप मानती ही नहीं ना, देखिए ना कितना ज्यादा ब्रिलियंट है संतू जी, कितना अच्छा हुआ ना कि ये वाला वीडियो हमको भेज दी, लेकिन इसी वीडियो के साथ एक दिल वाला इमोटिकॉन भेज देती ना तो पूरा रात हम इतना खुश रहते ना मैडम।
पूरा टोपा का टोपा ही रहोगे ना, नहीं सुधरोगे, कसम खाया तुमने। काम का बात करोगे।
कर रहे हैं, कर
माँ।
लल्ला। माँ जी।
देख रही है मैडम, मैडम देख रही है, देख रही है, ये देखिए, ये देखिए, ये जो बहू है पुलिस वाला को देखिए तो इसके चेहरा का हाव भाव देख रही हैं आप कैसे कर ली, नकली।
ये देखिए maddam sir, बहू का अपने सास के लिए प्यार कितना कस के गले लगा रही है।
हम्म, कुछ ज्यादा ही कस के गले लगाया है।
मैं समझी नहीं maddam sir.
एक बात बताओ Cheetah, तुम हमको, तुम्हारी अम्मा अगर कुछ गलती करती है या फिर बीमार हालत में सैर सपाटा के लिए चली जाती है तो तुम क्या करोगे? उनको कस के गले लगाओगे या फिर उनसे झगड़ा करोगे?
मैडम हम गले तो लगाएंगे, लेकिन अगर इस सैर सपाटा के चक्कर में उसके जान पर बनाया ना तो पहले मिलेगी तो खूब सुनाएंगे उसको, बोलेंगे डांटेंगे कि कहाँ गए थे तुम बाहर, ये सब गलत काम है।
Exactly exactly. जब भी हम किसी से प्यार करते हैं, उनकी परवाह करते हैं, तो उनकी इस तरह की लापरवाही करने पर हम उन्हें डांटते भी हैं। लेकिन ये देखो, यहाँ पर ना बेटे ने ना बहू ने, किसी ने भी माँ को कुछ नहीं कहा। एक बार ना डांटा ना टोका, कुछ भी नहीं। उल्टा इतना ज्यादा प्यार दिखा रहे हैं जो जो बनावटी लग रहा है।
बात तो सही है।
नजर रखो Cheetah, इस परिवार पर नजर रखो।
जी मैडम।
ये क्या कर रहे हो बे?
गर्मा गर्म चाय लाए हैं आपके लिए, चुपचाप मार लीजिए। हम वादा करते हैं इसको फिर से भर देंगे, किसी को कानों कान खबर तक नहीं। मार लीजिए एकदम, मारिए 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 मैडम, मारिए मारिए मारिए।
तुम्हारे मुंह को नहला दे हम। चाय का बात नहीं है, केस सॉल्व करने का बात है। टोपा आदमी कहीं के, टेम्पररी ही सही, लेकिन बात है हमारे एस एच ओ होने के भौकाल का।
सूंघना भी अलाउड नहीं है।
तुम ना चलते बनो।
सॉरी।
चीता, क्या कर रहा है चीते?
लड़की को देखा तो ऐसा लगा जैसे जैसे।
क्या बोल रहा है चीते? सॉरी यार, तू यहाँ क्या कर रहा है चीते?
संतू जी आप यहाँ पर अकेले आ रही थी, हमको इसे आपका फिक्र हो गया संतू जी, इसलिए आपका ख्याल रखने के लिए हम यहाँ पर चले आए।
चीते, तू ही मेरा सच्चा दोस्त है।
हमको यहाँ पर करिश्मा मैडम भेजी थी, हम आपके लिए नहीं आए थे यहाँ पर।
लगा ही था, मुझे लगा ही था दाल में जरूर कुछ काला है।
अरे रुकिए ना आंटी जी, रुकिए ना। अरे आंटी जी, आंटी जी, मेरे भी कपड़े लेके जाइए ना धोबी के पास।
हाँ बेटा लेके आओ, हम यही रुकते हैं।
हाँ लाता हूँ।
भाई साहब, ये क्या हो रहा है यहाँ पे?
अरे कुछ नहीं मैडम, जब से मकान बेटे के नाम किया है बहू घर से निकाल देती है। कमजोर याददाश्त का फायदा उठाकर मोहल्ले वाले अपना अपना काम कराते रहते हैं।
कैसा एक नंबर औलाद है ये।
ये लीजिए।
लाओ बेटा, ठीक से बांधे हैं ना?
हाँ हाँ।
चलते।
अपनी माँ के साथ जो ऐसा सलूक करता है ना, इनके लिए एक स्पेशल ट्रीटमेंट बना है, karishma singh का स्पेशल ट्रीटमेंट।
बाहर आओ, ताला मार।
मैडम वो आप बाहर आना भूल गई।
संतू जी ताला मार दीजिए, मार दीजिए, मार दीजिए।
Sorry sorry.
हाँ
मैडम आपको गलतफहमी हुई है कुछ। आप आप मुझे
आप आप आप, आप, आप अपनी अम्मा के साथ हेंटेन करता तू। हाँ तो तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई बे? मां से बदतमीजी करने से।
karishma singh रुकिए,
maddam sir आप हमें मत रोकिए।
बिना किसी केस केस पर हाथ उठाना आपके खिलाफ जा सकता है।
maddam sir हमें फर्क नहीं पड़ता, लेकिन ऐसी बॉडम औलाद की तो हम जम के खातिरदारी करें।
karishma singh रुकिए, आप कानून को अपने हाथ में नहीं ले सकती।
कहाँ है हमारा छोटू? ओ मैडम जी, कहाँ मार रहे हो हमारे छोटू को? छोड़ दो हमारे छोटू को, छोड़ दीजिए, उसने कुछ नहीं किया, हम मिन्नत करते हैं, छोड़ दीजिए।
माँ,
मैडम रुक जाइए, छोटू छोटू को काहे मार रहे हो?
karishma singh रुक जाइए, आप कानून को अपने हाथ में नहीं ले सकती।
वो हमारा ख्याल रखता है मैडम।
हम हम शर्मिंदा है मैडम, हम अपनी अम्मा को ऐसे दर बदर की ठोकर खाने नहीं देना चाहते। हमने इसीलिए वृद्धाश्रम में भी बात की है, हर हफ्ते मिलने भी जाएंगे अम्मा को।
माँ तुमको इतना कूटे अभी फिर भी तुम्हारे दिमाग में कुछ नहीं आया? देख रही है maddam sir आप अभी भी अपनी अम्मा को वृद्धाश्रम भेजने का बात कर रहा है।
Santosh शर्मा दरवाजा खोलिए।
चाबी अंदर मैडम के पास ही।
बिल्लू दरवाजा खोलो।
हाँ संतू जल्दी।
अम्मा जल्दी थोड़ा। मैडम हमारी गलती क्या है?
बस बहुत हो गया। इसके बारे में नहीं तो कम से कम इसकी माँ के बारे में तो सोचिए, कैसा लग रहा होगा उन्हें अपने बेटे को इतनी बुरी तरह पिटता हुआ देखकर। और क्या होगा उसे इस तरह से पीटने से ये मसला हल हो जाएगा? अचानक से ये और इसकी बीवी अपनी माँ को इज्जत देना सीख जाएंगे।
कैसे नहीं देंगे इज्जत अपनी माँ को? इसका तो अब्बा भी इज्जत देगा इसकी।
karishma singh रोकिए, आप भूलिए मत कि आप यहाँ पर टेम्परेरी एस एच ओ हैं और हम परमानेंट, इसलिए अब भी इस थाने में वही होगा जो हम कह रहे हैं।
तो maddam sir आप
PushpaJi, ये जो कुछ भी हुआ बहुत गलत हुआ, कानूनन गलत, लेकिन हमारे हाथ बंधे हुए हैं। जब तक इसकी माँ ऑफिशियली कंप्लेंट नहीं करती अपने बेटे के खिलाफ, हम कोई एक्शन नहीं ले सकते।
हम हमारे छोटू के खिलाफ कोई कंप्लेंट नहीं करेंगे।
देखा देखा तुमने अपनी माँ का जिंदगी खराब करके रखा है, लेकिन फिर भी तुम पे आंच नहीं आने दे रही है। तुम्हारी जैसी औलाद को तो ना।
आइए वकील साहब देखिए, ये देखिए वकील साहब, कानून के रक्षक जनता के भक्षक बने बैठे हैं। हमारे पति को बिना किसी वारंट के गिरफ्तार कर लिया इन्होंने।
देखिए हसीना जी, बिना किसी ऑफिशियल कंप्लेंट और बिना वारंट के आप ऐसे किसी को भी लॉकअप में नहीं रख सकती। ये इलीगल है, शायद आपको बताने की जरूरत नहीं है।
कितना मारा है आपको वकील साहब, कितनी बेरहमी से मारा है मेरे पति को, और आप चैन मिल गया आपको। क्या साबित करना चाहती हैं आप? क्यों हमारी घर की शांति को भंग कर रही है?
हम तो बस यहाँ छोटू की दवाई देने के लिए आए थे। उसके बी पी की दवाई का समय हो गया था ना, तो क्या है ना मैडम, बचपन में कूट कूट के बादाम खिलाए उसे, लेकिन दवाई लेना भूल जाता है हमेशा, और हमें कहता है कि हमारी याददाश्त कमजोर है।
इनका ये ढोंग देखकर तो आपको लग रहा होगा कि हम ही इनके साथ गलत है, पर सच तो ये है कि हम इन्हें झेलते हैं। कई बार ये गैस खुला छोड़ देती है तो गीजर ऑन कर कर भूल जाती है। इनकी वजह से कितने बड़े बड़े हादसे होते हुए बचे हैं हमारे। कई बार चोरी की वारदात हुई है इनकी वजह से। माँ जी, बहुत बहुत दुखी कर दिया आपने। वकील साहब, क्या मैं अपने पति को ले जा सकती हूँ?
करिश्मा जी,
चीते।
जी मैडम।
चलिए माँ जी।
चलते हैं।
सावित्री जी कहीं नहीं जाएंगी आप।
आप इन्हें ऐसे यहां नहीं रोक सकती।
देखा अपनी माँ की गिरफ्तारी का नतीजा। आज तक हमारी पुश्तों ने भी थाने का मुंह नहीं देखा था, पर आज आज इनकी वजह से मुझे इस थाने में आना पड़ा है। मैं बोल रही हूँ कि कल इनको वृद्धाश्रम छोड़े आना, नहीं तो मैं अपने मायके चली।
नहीं, हम हम कहीं नहीं जाएंगे हमारे छोटू को छोड़ के। मैडम जी कुछ कीजिए ना, हम हमें वृद्धाश्रम नहीं जाना। आप हमारे बेटे और बहू को समझाइए ना, मनाइए उन्हें। हम किसी को तकलीफ नहीं देंगे, लेकिन हमें वृद्धाश्रम ना भेजिए। हम हमारे छोटू के बगैर नहीं रह सकते, हमें उसे दूर नहीं जाना।
हाँ तो माँ जी अपने बेटे और बहू के खिलाफ कंप्लेंट कीजिए ना, हम देखते हैं आपको कौन वृद्धाश्रम लेकर जाता है।
नहीं कर सकते। छोटू है हमारा। कोई माँ अपने बेटे के खिलाफ कैसे कंप्लेंट कर सकती है मैडम, आप ही बताओ।
हम आपकी कोई मदद नहीं कर सकते।